Hello guys, welcome to my channel. तो आज मैं एक छोटे से टॉपिक पे बात करूंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। tata punch जिन्होंने ले रखी है ये उनके लिए वीडियो है, और जो लेना चाह रहे हैं उनके लिए भी वीडियो है। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को आप। तो एक बात है जो एक दो दिन पहले मेरे पास कमेंट आया था कि इसको लॉन्ग ड्राइव में कैसा रिस्पॉन्स रहेगा, मसूरी वगैरह या मनाली वगैरह जा रहे हैं, हिल्स पे जा रहे हैं तो कैसा रिस्पॉन्स रहेगा। एक कमेंट आया था नोएडा से कोलकाता जा रहे हैं तो वो बोल रहे थे कि गाड़ी की क्या परफॉर्मेंस रहेगी, कहीं बीच में गाड़ी ख़राब ना हो जाए, कहीं बीच में एकदम से वो ना कर दे, दिक्कत ना हो जाए। तो उन उन चीज़ों के बारे में डिस्कस करूँगा। आप बस वीडियो को शेयर कर दीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं जानने में, और सब्सक्राइब करते रहें। पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं, जैसे कि लॉन्ग ट्रिप के लिए tata punch कैसी है। तो लॉन्ग ट्रिप के लिए tata punch बिल्कुल बढ़िया है। मैंने जैसे कि ड्राइव करी है, मसूरी गया था मैं, हज़ार बारह सौ किलोमीटर का मैंने ट्रिप किया था, हिल्स में चलाई थी गाड़ी, और बर्फ़बारी का भी एरिया था। मैंने वीडियो डाल रखी है मसूरी ब्लॉग के नाम से स्पेशल, उसमें प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पे आप जा सकते हैं और वीडियोस देख सकते हैं। मैंने बर्फ़ में चलाई है, बहुत बढ़िया रिव्यू रहा है, बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है। परफॉर्मेंस में मेरे को कहीं कमी नहीं आई, क्योंकि थर्ड और सेकंड गियर में गाड़ी चलती है लगभग। तो हिल्स में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, मैं तीन टॉपिक्स मैंने डिस्कस किए थे उन पर मैं एक एक मिनट लूँगा बस। तो हिल्स में अच्छा परफॉर्म किया है। और जैसे कि कई लोगों के कमेंट आते हैं कि लॉन्ग लॉन्ग ड्राइव के लिए कैसी गाड़ी रहेगी, तो आप लॉन्ग ड्राइव में जा सकते हैं, लेकिन कोई भी गाड़ी में आप अगर 400, 500, 1000 किलोमीटर एक बार में कंटिन्यू करते हैं, मान लो 500 किलोमीटर भी जाते हैं, तो वो अनकंफर्टेबल हो जाती है। बीच में आपको ये रहता है कि आपने 100 किलोमीटर चला ली, 150 किलोमीटर चला ली, थोड़ा सा आपको स्टॉप देना पड़ता है खुद के रेस्ट के लिए भी। गाड़ी का तो क्या है, वो आप बैठे रहोगे तो गाड़ी चलती रहेगी। बाकी इसमें सैंतीस लीटर का पेट्रोल आता है, आप वो फील कराएं और अपने चलते रहें आपको बाकी। हाँ, लेकिन इतने लंबे टूर पे जाते हैं तो आप अपना ये एम I D में ट्रिप को ज़ीरो रखें। उसमें क्या रहता है, एक्यूरेट आपको एवरेज मिलती रहेगी इसके अंदर कितनी आ रही है। क्योंकि क्या होता है कि हम बहुत बार चलाते हैं ना, 200-300 किलोमीटर चलाते हैं, तो इसकी एम I D में जो अभी मेरी गाड़ी में 13.3 किलोमीटर पर लीटर दिखा रहा है। अभी मैं चाहे इधर आसपास आसपास कितना भी घुमा लूँ, ये 13-14 पे ही रहेगी, कोई कम ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि बाहर सिटी में 10-11 हो जाती है कई बार। लेकिन ये प्रॉब्लम है, इसको ज़ीरो पे करके चलाओ, वो फिर ज़ीरो से शुरू होकर 15, 18, 20 तक जाएगी, और हाईवे पे है तो वो 25 तक भी चली जाएगी। तो ये एक चीज़ का ध्यान रखना। दूसरा, लॉन्ग ट्रिप में जैसे कि आप नोएडा से कोलकाता का एक मेरे पास कमेंट आया था, उनके लिए बता रहा हूँ, आप बिल्कुल लेके जा सकते हैं नोएडा से कोलकाता अगर आप जाएंगे, या फिर नॉर्थ में साउथ में जिधर भी जाएंगे रोड ट्रिप के लिए, तो हाईवे पे है तो हाईवे पे ये गाड़ी सबसे बेस्ट रहती है। सबसे बहुत बढ़िया फील आता है हाईवे पे इस गाड़ी को चलाने का, मतलब ज़बरदस्त।
और इसमें आप cruise control पे चला सकते हैं गाड़ी, माइलेज अच्छी आएगी, आपको बार बार ब्रेक नहीं लगाने पड़ेंगे। तो हाईवे पे चलाने का इसका एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है। हाँ, बीच परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, ऐसा नहीं है कि भाई आपको बीच में ऐसे रोक देगी कि गाड़ी चल नहीं रही है। नई गाड़ी है तो चलेगी, परफॉर्मेंस इसकी अच्छी है। अस्सी नब्बे पे आप चलाओगे तो भी बहुत है, सौ से ऊपर चलाओगे तो आपकी मर्जी है। और कई बोलते हैं कि इसको फिफ्थ गियर में या सत्तर से ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा लैक ऑफ इसमें हो जाता है, लेकिन आप सिटी मोड में चलाओ, मैं मैं यही आपको रिकमेंड करूँगा कि सिटी मोड में अच्छा इसका माइलेज आता है। इको मोड में थोड़ा सा क्या होता है कि पावर डाउन होती है हल्की सी, मैंने खुद भी देखा है और मैंने बहुत सारे रिव्यूज़ भी देखे हैं, थोड़ा सा प्रॉब्लम सबने ये नोटिस किया है। तो मैं अभी सिटी मोड पे ही चलाता हूँ ज़्यादातर, मेरे को ध्यान भी नहीं रहता है कि मैं इको मोड पे करूँ, और हल्की सी प्रॉब्लम भी आती है। तो सिटी मोड पे चलाओ, बढ़िया तो माइलेज आएगी आपकी, परफॉर्मेंस भी सही रहेगी। हो एक दो प्रॉब्लम और हैं वो मैं डिस्कस करूंगा जब मैं थोड़ा सा और इसको ड्राइव करूंगा। अभी मेरे को ते, तेरह तारीख को तीन महीने हो गए हैं, तो उसके बाद देखते हैं। और इस आज के लिए इतना ही, और भी आपके कोई डाउट्स हैं गाड़ी के लिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you guys, subscribe करना ना भूलें, कमेंट करें और शेयर करें, और ऐसी वीडियो मैं छोटी छोटी वीडियो लाता रहूँगा। Thank you guys, bye.